सब्सक्राइब करें इस चैनल को और इस घंटे को दबा दें कि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
हेलो गाइस, तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं पुष्पधन्वा रस के बारे में, जो मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं आपका पुष्पधन्वा रस है, जो वैद्यनाथ कंपनी का है, जो मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं। इसके बारे में आज बात करेंगे कि इसका क्या क्या फ़ायदे हैं और क्या क्या बेनिफिट है और इसमें कौन कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के द्वारा बनाई जाती है। पुष्पधन्वा रस एक आयुर्वेदिक दवा है, इसके बारे में इस वीडियो में पूरे विस्तार से जानेंगे। जो पुरुष और महिला दोनों इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल से सेक्सुअल कमजोरी को दूर करता है, धातु रोग, सपन दोष, नपुंसकता, शीघ्रपतन, वीर्य के पतलापन आदि समस्या में इस दवा का इस्तेमाल करवाई जाती है। पूरे विस्तार से हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आप लोग आज पहली बार देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो आइए हम जान लेते हैं पहले पुष्पधन्वा रस में कौन कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के द्वारा बनाई जाती है, इसके बारे में हम पहले विस्तार से जान लेते हैं। तो इसमें बहुत से आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के द्वारा मिलाई जाती है और बनाई जाती है। जो पहला इसमें है रस सिंदूर डाली जाती है, नाग भस्म डाली जाती है, लोह भस्म डाला गया आपका, अभ्रक भस्म हो गया, बंग भस्म हो गया, धातुरा हो गया, भांग हो गया, मुलहठी हो गया, सेमल के छाल हो गया, नागबेल हो गया आदि बहुत से आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर पुष्पधन्वा रस को बनाया जाता है। जो बना बनाया भी हर आयुर्वेदिक मेडिकल में बहुत आसानी से मिल जाता है, वहां से लेके भी इस दवा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए हम पहले जान लेते हैं पुष्पधन्वा का फ़ायदे के बारे में, गुण और उपयोग के बारे में, इसका क्या क्या फ़ायदे हैं और क्या क्या बेनिफिट है। तो पुष्पधन्वा रस एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसका उपयोग से कई प्रकार के रोगों में किया जाता है। इसका उपयोग महिलाएं और पुरुष दोनों के द्वारा किया जाता है। इसका सेवन से मुख्य रूप से पुरुषों में गुप्त रोग में किया जाता है। इसका सेवन से पुरुषों की खोई हुई शक्ति वापस आ जाती है। इससे इसका सेवन से पुरुषों का वीर्य काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। बहुत से बहुत से पुरुषों के वीर्य बहुत पतला होते हैं। ऐसे व्यक्ति को इसका सेवन अवश्य करना चाहिए, क्योंकि इसका इस्तेमाल से शीघ्रपतन की समस्या वाले व्यक्ति को काफ़ी फ़ायदा मिलता है।
इसका सेवन महिलाओं से जुड़ी कई प्रकार की समस्याओं में सेवन किया जाता है। बहुत सी महिलाओं की संभोग क्रिया में कोई रुचि नहीं रहती है, क्योंकि किसी भी प्रकार की समस्या में उनका सेक्स करने की इच्छा में काफ़ी कमी आ जाती है। ऐसे में आपको इसका सेवन करना चाहिए। इसके अलावा बांझपन से जुड़ी समस्याओं में भी इसका सेवन करवाई जाती है। पुष्पधन्वा रस पुरुषों और महिलाओं के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। पुष्पधन्वा रस केवल एक औषधि नहीं है, बल्कि एक रसायन है जो कई प्रकार के रोगों में काफ़ी सहायक होता है। अगर किसी व्यक्ति का वीर्य पतला हो गया हो तो ऐसे व्यक्ति को इसका सेवन अवश्य करना चाहिए। वीर्य पतला होने के कई कारण हो सकता है, जैसे आपका हो गया अत्यधिक हस्तमैथुन, अप्राकृतिक मैथुन, गुदा मैथुन या योनि मैथुन के कारण या अनियमित खान पान एवं रहन सहन आदि के कारण से वीर्य काफ़ी पतला हो जाता है। इसका कारण से शीघ्रपतन की समस्या भी उत्पन्न हो जाती है। शीघ्रपतन की समस्या होने पर आपको इसका सेवन अवश्य करना चाहिए। इसका सेवन से अन्य कई प्रकार की औषधियों के साथ कर सकते हैं। इसका सेवन से आपका वीर्य को गाढ़ा करने के लिए वीर्य पौष्टिक चूर्ण का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शतावरी चूर्ण हो गया व मूसली पाक हो गया आदि आयुर्वेदिक जड़ी बूटी अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए आप जानते हैं इसका सेवन करने के तरीके के बारे में, इसका किस प्रकार आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं पुष्पधन्वा रस का सेवन विधि के बारे में, मात्रा अनुपम के बारे में। एक गोली सुबह शाम शहद या घी या उटाए हुए मिश्री मिले हुए दूध के साथ अथवा मक्खन मिश्री आदि के साथ इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार, उम्र के हिसाब से। इसके साथ अन्य आयुर्वेदिक दवा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें इस दवा का एमआरपी का, तो इसका एमआरपी आपका एक सौ पंद्रह रुपया है। इसका एम आर पी एक सौ पंद्रह रुपया है, जो बना बनाया हर आयुर्वेदिक मेडिकल में बहुत आसानी से मिल जाता है। वहाँ से लेके इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हमारा वीडियो लास्ट होता है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के पसंद आया होगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें।